अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी welcome to my YouTube channel. और आज हमने बनाए यहाँ पर डोनट्स। उसके लिए जो हमें इंग्रेडिएंट्स चाहिए, इसमें सबसे पहले हमको चाहिए यहाँ पर वन कप मैदा वाइट फ्लावर ठीक है? और आपका डो थोड़ा स्टिकी हो रहा हो तो आप थोड़ा और यूज़ कर सकते हैं, ठीक है? और हाफ़ कप हमें मिल्क चाहिए, थोड़ा गर्म, और टू tbspoon हमें Icing शुगर चाहिए, वन teaspoon हमें ईस्ट चाहिए, और एक हमें एग चाहिए रूम टेम्परेचर का। चलते हैं अपना मिक्सर रेडी करते हैं, डो रेडी करते हैं, ठीक है। यहाँ पर हमने एक बॉल में सबसे पहले हम इसमें डालेंगे दूध, ये थोड़ा सा गर्म होना चाहिए, ठीक है। इसमें हमने ईस्ट डाली, ठीक है, इसको ईस्ट डालते हैं और हम इसमें Icing शुगर ऐड करेंगे और इसको मिक्स करेंगे, ठीक है। ये हमने Icing शुगर इसमें ऐड कर दी और इसको थोड़ा सा मिक्स करेंगे, ठीक है। ये देखें इसमें लम्स नहीं है, थोड़ा अच्छे से मिक्स कर लें। हमने इसमें थोड़ा सा सॉल्ट भी यूज़ करना है, half teaspoon हम इसमें सॉल्ट ऐड कर रहे हैं। ये देखें half teaspoon सॉल्ट डाला और थोड़ा सा बटर डालेंगे, वन tablespoon मैक्सिमम मेल्टेड। ये हमारे पास थोड़ा जमा हुआ था तो मैंने ऐसे ही डाल दिया। एक अंडा डालेंगे और हम इसमें मैदा ऐड कर देंगे, इसको मिक्स करेंगे और अपनी डो रेडी करेंगे, ठीक है। इसको मिक्स कर लें। ये हमारी डो थोड़ी स्टिकी हो रही थी, मैंने इसमें थोड़ा सा मैदा और ऐड करा है और इसको अच्छे से गूंदना है। मैक्सिमम पाँच मिनट आपने इसको गूंदना है और उसके बाद हमने इस पर थोड़ा सा ऑयल करके और इसको कवर करके छोड़ देना है, ठीक है। मैक्सिमम एक घंटा आप इसको छोड़ेंगे और ये अच्छे से राइज अप हो जाएगी। ये देखिए राइज हो गई ये, ठीक है। हमने इसको ऐसे ही निकाल लिया, इसको गूंदना बिल्कुल भी नहीं है। आपने थोड़ा सा मैदा स्प्रिंकल करा, इसको हल्का सा गूंदा और इनको कट कर लिया मैंने, ठीक है। और इसके बॉल्स बना लेंगे हम छोटे छोटे और सारे साइड्स अपने अच्छे से लॉक कर देने हैं इसके, ठीक है। ये देखें मैंने इसके बॉल्स बना लिए, ये देखें ये कैसे सारे साइड्स अच्छे से आपने लॉक कर देना है और इसका एक बॉल बना देना है, ठीक है। ये देखिए आपको ये स्लो मोशन में दिख रहा है, ये आराम से आप देखें, ये देखिए हमारी, ये देखिए। अब इसको हल्का सा आपने प्रेस करना है और कोई भी आपके पास कटर हो, आ, मैंने ये यहाँ पर आ, उसका सोया सॉस का कैप यूज़ कर रहा था, आप लोग कुछ भी कोई सा भी कैप यूज़ कर सकते हैं, थोड़ा लॉन्ग होता है जस्ट बिकॉज मैंने इसलिए इसको यूज़ करा था, ठीक है। ये आपने सारे आपके डोनट्स रेडी हैं। अब इसको आपने एक प्लेट में रख के पंद्रह मिनट के लिए फिर रेस्ट के लिए छोड़ना है ताकि थोड़ा सा और राइज अप हो जाएंगे, ठीक है। ये मैंने इसको कवर करा और 15 मिनट्स के लिए छोड़ दिया। यहाँ हमने अपना ऑयल गरम करा है, इसको हमने डीप फ्राई करना है तो हमने मीडियम गरम करना है ऑयल, ज़्यादा तेज़ गरम नहीं होना चाहिए कि फ़ौरन कलर आ जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये हमने इसमें डोनट्स डाल दिए और ये देखें आप जैसे ही डालेंगे फ़ौरन आपके ऊपर आ जाएंगे ऑयल पे, ठीक है। ये देखिए ये देखें, अब आप इसको टर्न करेंगे इसको, ये देखें मैंने ऐसे छुरी से कर लिए थे, आप स्पून वगैरह से भी कर सकते हैं, ठीक है। ये देखिए कलर आ रहा है इसमें, अच्छा सा कलर आ गया है। ये देखिए ज़बरदस्त सा कलर आ रहा है। अब हम इसको निकाल लेंगे, ये बिल्कुल रेडी है। ये देखिए अब इसको प्लेट में आप निकाल लें किसी भी, ये, और इसको थोड़ा सा चिल होने दें। इसके बाद इस पर आप Topping कर लें, आप अपनी मर्ज़ी से कुछ भी Topping कर सकते हैं। जस्ट आप Icing शुगर स्प्रिंकल कर दें या आप कुमैल डाल लें, ये आपकी मर्ज़ी है। ये देखिए मैंने फोक पे ऐसे लगा के और इस पे हम चॉकलेट लगा रहे हैं, ये इस तरीके से, ये इस पे आपने चॉकलेट लगा दी और इस पे आप कुछ भी स्प्रिंकल कर दीजिए। ये देखिए मैंने इस पे स्प्रिंकल करी है <clears throat> और एक पे जस्ट मैंने Icing शुगर डस्ट करी है और ये आपके मज़ेदार से Donuts रेडी हैं। आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत इजी recipe है। Please like share subscribe my channel. अल्लाह हाफिज़।